Last four month study plan for December 2024 exams. तो अब December 2024 exams को एग्जैक्टली फोर मंथ्स बाकी है और जैसे जैसे एग्जाम्स नज़दीक आ रहा है आपके माइंड में बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, डाउट्स आ रहे हैं कि अब एग्जैक्टली फोर मंथ्स बाकी है, कम टाइम है, लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम है, तो हमें क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी चाहिए, कौन सी मिस्टेक्स अवॉइड करनी चाहिए जिससे हम इंश्योर कर सके कि December 2024 में ही हमारा एग्जाम्स क्लियर हो जाए। और जिस दिन से ये वीडियो अपलोड हो रहा है तब से एग्जैक्टली फोर मंथ्स है December 2024 exams को, और यही फोर मंथ्स डिसाइड करेंगे कि आपका एग्जाम क्लियर होगा कि नहीं December 2024 में। इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके पास एक Study Plan होना चाहिए जिससे आपको पता चलेगा कि एग्जैक्टली क्या करना है, कौन सी चीज़ें हमें फॉलो करनी है for the next four months. कोई भी गोल अचीव करने के लिए प्लानिंग सबसे इंपॉर्टेंट होता है। सिमिलरली कोई भी प्रोफेशनल एग्जाम क्लियर करने के लिए Study Plan बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर आपके पास Study Plan रेडी है तो आपको पता होगा कि अब आपका नेक्स्ट स्टेप क्या है। सिमिलरली अगर आप Study Plan रेफर करते हो तो आपको पता होगा कि नेक्स्ट फोर मंथ्स में, मतलब अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर में एग्जैक्टली हमें क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी है। तो आज जो Study Plan और पांच strategy जो आपके साथ मैं शेयर करूंगा वो आपको फॉलो करना है for the next four months. और ये सबके लिए, अगर आप एग्जीक्यूटिव में हो तो भी देख सकते हो, प्रोफेशनल में हो तो भी देख सकते हो, और ओल्ड सिलेबस न्यू सिलेबस मैंने ध्यान रखा है कि ऐसी स्ट्रेटेजीज बताओ जो हर टाइप ऑफ स्टूडेंट इसको रेफर कर सके। अब जो सबसे फर्स्ट पॉइंट आपको फॉलो करना है वो है focus more on self study. अब देखिए एग्जाम को खाली फोर मंथ्स बाकी है, मतलब हंड्रेड एंड ट्वेंटी डेज बाकी है सिर्फ। अब आपको क्या करना पड़ेगा, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपका लेक्चर अब तक खत्म हो जाना चाहिए, आप साइड बाई साइड लेक्चर्स भी देखो, बट ज़्यादा फोकस आपका सेल्फ स्टडी पे होना चाहिए। मैं आपको एग्जाम्पल के साथ बताता हूँ, अगर आप दिन में बारह घंटे पढ़ रहे हो तो आपको क्या करना है, छः घंटा आपके जो एग्जिस्टिंग लेक्चर्स है वो कंप्लीट करना है, बट जो बाकी के छः छः घंटे हैं वो आपको सेल्फ स्टडी करना है। ये नहीं करना है कि बारह घंटे आप बैठ के पूरा टाइम लेक्चर देख रहे हो, क्योंकि जैसे जैसे एग्जाम्स नज़दीक आएगा लेक्चर देखना आसान होता है, सेल्फ स्टडी सबसे इंपॉर्टेंट होता है। इसके लिए आपका जो टाइम है उसको आप बेसिकली दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हो। बारह घंटे आप पढ़ रहे हो एग्जाम्पल के लिए, तो छः घंटा सेल्फ स्टडी करो और छः घंटा जो बच रहा है उसमें आप लेक्चर्स देख सकते हो। अब वापस आते हैं आज के वीडियो के टॉपिक पे, और जो सेकंड पॉइंट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो है करेक्ट वे ऑफ स्टडिंग। अब मैं आपको एग्जांपल के साथ बताता हूँ। एवरी डे मेरे को इतने सारे स्टूडेंट्स के मैसेज आते हैं कि सर एग्जाम दिसंबर में है बट हमारे लेक्चर्स ही खत्म नहीं हो रहा है, तो हम पढ़ाई कैसे स्टार्ट करें। मतलब हम पढ़ते दस बारह घंटे बट पूरा टाइम लेक्चर्स में ही निकल जाता है, तो पढ़ाई कैसे करें। तो ये जो तरीका है वो गलत तरीका है पढ़ने का। आपको करेक्ट वे क्या है मैं आपको सिंपल एग्जांपल के साथ यहाँ पे भी बताता हूँ। अगर आप कोई भी चैप्टर का कोई भी सब्जेक्ट एग्जांपल ले लेते हैं, जे आई जी एल जो आपका CS executive में, उसका आपने एक चैप्टर का लेक्चर्स देख लिया, उसके बाद आपको इमीडिएटली उसका सेल्फ स्टडी करना है। ये नहीं करना है कि तीन महीने तक आप डेली लेक्चर्स देख रहे हो बारह पंद्रह घंटे और उसके बाद आप एंड में पढ़ाई कर रहे हो, ये गलत तरीका है। जब आप लेक्चर देख लेते हो चीज़ आपके माइंड में फ्रेश रहती है, कंसेप्ट फ्रेश रहता है, क्योंकि जस्ट आपने लेक्चर देखा है, उसके बाद इमीडिएटली आपको उसका सेल्फ स्टडी करना है। अगर ये आप तरीका फॉलो करोगे पढ़ाई करने का कि लेक्चर्स देख लिया और उसके बाद तुरंत पढ़ लिया, जैसे मैं क्या करता था, मैं आपको खुद का पर्सनल चीज़ बताता हूँ, पर्सनल एक्सपीरियंस बताता हूँ मैं कैसे पढ़ाई करता था। मतलब नेक्स्ट डे अगर मुझे कोई भी चैप्टर पढ़ना है, मतलब सेल्फ स्टडी करना है, उसका मैं रात को सोने से पहले लेक्चर्स देख लेता था इवनिंग में, और जैसे ही सुबह उठता था उसका जो सेल्फ स्टडी है, उसका जो खुद का मेरे को पढ़ाई करना है, याद करना है, वो मैं कर लेता था। तो इससे मैं इंश्योर करता था कि जो भी मैं पढ़ रहा हूँ वो मुझे एग्जाम टाइम तक याद है। ऐसा नहीं होना चाहिए एग्जाम के पहले मैं उसको भूल जा रहा हूँ।
थर्ड इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको फॉलो करना है वो है identify your strength and weakness. अब इसको भी मैं आपको एकदम अच्छे तरीके से समझाता हूँ। क्या होता है, हर किसी का कोई ना कोई वीकनेस रहता है। मतलब जैसे मैं अपना बताता हूँ, अकाउंट्स और टैक्सेशन मुझे इतना पसंद नहीं था, तो मैंने मिस्टेक किया था। मैं चाहता हूँ कि आप मेरे मिस्टेक से सीखो। मैंने क्या किया, टैक्सेशन और जब एग्जीक्यूटिव में था तब अकाउंट्स, उसको मैं लास्ट में छोड़ता था क्योंकि वो उसमें हमारा इंटरेस्ट नहीं है। जिसमें इंटरेस्ट है हमारा वो तो हम कवर कर लेते हैं, जो भी थियरी सब्जेक्ट्स है, दूसरे सब्जेक्ट जो हमें पसंद आते हैं, बट जो वीकनेस होता है उसको हम लास्ट तक छोड़ते हैं। बट ये नहीं करना है क्योंकि वो आपका वीकनेस है, उसमें आपको ज़्यादा अटेंशन देना पड़ेगा। अगर आपको लग रहा है मेरा ये 20 दिन में खत्म हो जाएगा, बट वो नहीं होगा क्योंकि आपको उतना उसमें इंटरेस्ट नहीं है, आपका वीकनेस है, आपको टाइम ज़्यादा देना पड़ेगा, ध्यान ज़्यादा देना पड़ेगा। इसके लिए उसको भी अभी आप कवर कर लो। ऐसा नहीं करो कि जो वीकनेस वाले सब्जेक्ट है जिसमें आपका स्ट्रेंथ नहीं है उसको आप लास्ट तक छोड़ रहे हो। जो स्ट्रेंथ वाले सब्जेक्ट्स है उसका काफ़ी सिंपल है, उसमें आपको टारगेट रखना है 70 टू 80 मार्क्स का। अब I know 70 to 80 marks लाना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है, एग्जीक्यूटिव और प्रोफेशनल में चैलेंजिंग है, बट अगर आप ये टारगेट रखोगे तब जाके आपको 60 टू 65 आएंगे, जो बहुत सारे लोगों को आता है एग्जाम्पशन। तो इसके लिए आपको टारगेट रखना है 70 टू 80 मार्क्स का वो सब्जेक्ट में जो आपके स्ट्रेंथ है। जो आपका वीकनेस है क्योंकि उसमें ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा, ज़्यादा अटेंशन देना पड़ेगा, आपको उसमें ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है तो ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी समझने में, सॉल्व करने में, सम्स जो भी है, जो भी आपका वीकनेस होगा वो सब्जेक्ट को आपको अभी कवर करना है, एंड तक उसको नहीं छोड़ना है। जो फोर्थ strategy आपको फॉलो करना है वो है एबीसी एनालिसिस। ये बहुत ही बेस्ट strategy है और मैं आपको मैसेज बता सकता हूँ, बच्चों के मैसेज आते हैं कि ये फॉलो करके उनको एग्जाम्पशन आया। जो टफेस्ट पेपर्स होता है जैसे कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग हो गया, CS executive में कंपनी लॉ हो गया, उसमें लोगों को एग्जाम्पशन आते हैं ये strategy फॉलो करके। बहुत आसान है। इसमें मैं आपको एग्जाम्पल के साथ बताता हूँ। सपोज आपका कोई भी चैप्टर है, आपका कोई भी सब्जेक्ट है, जैसे कंपनी लॉ एक सब्जेक्ट हो गया, उसमें सपोज 20 चैप्टर्स है, तो एबीसी एनालिसिस का मतलब क्या है, आपको जो कैटेगरी है चैप्टर की, उसको जो चैप्टर्स है उसको तीन कैटेगरी में डिवाइड करना है, ए कैटेगरी, बी कैटेगरी और सी कैटेगरी। अब आप ऑब्जर्व करोगे कि वो 20 में से 10 चैप्टर ऐसे होंगे जिसमें हमेशा icsi फिक्स 70 मार्क्स जितने का पूछ लेगा। जो बी कैटेगरी के चैप्टर है, 5 चैप्टर्स जो नेक्स्ट चैप्टर्स है उसमें से icsi 20 मार्क्स के क्वेश्चन पूछेगा, और जो सी कैटेगरी है जो लास्ट 5 चैप्टर्स है उसमें से icsi 10 मार्क का पूछेगा। अब यहाँ पे मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको सिर्फ ए कैटेगरी पढ़ना है, बी और सी छोड़ना है, ऐसा नहीं, आपको पढ़ना सब कुछ है, बट क्योंकि अभी जैसे जैसे आप नज़दीक जाओगे एग्जाम के टाइम कम होते जाएगा, तो आपका जो फोकस है, जो प्राइमरी फोकस है वो कैटेगरी ए और कैटेगरी बी पे होना चाहिए। कैटेगरी सी भी आपको पढ़ना है, बट ज़्यादा टाइम आपका ए और बी वाले कैटेगरी के चैप्टर्स पे जाना चाहिए। अब आते हैं फिफ्थ और लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट पे जो है राइटिंग प्रैक्टिस। ये एक ऐसी चीज़ है जिसके वजह से ना जाने कितने लोगों का अटेम्प्ट लग जाता है। मैं आपको एग्जांपल के साथ बताता हूँ। आप पूरा टाइम पढ़ाई करते हो, सेल्फ स्टडी करते हो, रिवीजन करते हो, मैराथन लेक्चर देखते हो, बट आप राइटिंग प्रैक्टिस नहीं करते हो। आप सोच के देखो, जो आपकी एग्जाम होने वाली है वो राइटिंग फॉर्म में होने वाली है। वहाँ पे आपको कोई क्वेश्चन वर्बली नहीं पूछेगा कि इसका आंसर क्या है, इसका कंसेप्ट क्या है। आपको कैसे आपका आंसर लिखना है, आपको लिखना है वहाँ पे जो आंसर शीट है उसके ऊपर आपको आंसर लिखना है। तो इसकी वजह से राइटिंग प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब आप राइटिंग प्रैक्टिस करोगे तब आपको पता चलेगा कि आप सही से आंसर लिख पा रहे हो कि नहीं, आपका स्पीड कैसा है, 3 घंटे में आपका पेपर कंप्लीट हो रहा है कि नहीं। ये सारे बेनिफिट्स है राइटिंग प्रैक्टिस करने के।
और इसका बेस्ट टाइम भी मैं आपको बता सकता हूँ, जो लंच के बाद वाला सेशन होता है जनरली उसमें हमको नींद आता है, लेजीनेस फील होता है। तो मैं क्या करता था जब मैं पढ़ाई करता था कि लंच के बाद वाला जो सेशन है दो से चार, दो से तीन, जो भी आपका सेशन है लंच के बाद वाला, उसमें आप राइटिंग प्रैक्टिस कर लो, क्योंकि वो टाइम ऐसा होता है दोपहर का टाइम जब हमने लंच किया होता है तो थोड़ा नींद आता है, तो तब आप राइटिंग प्रैक्टिस करोगे तो जब आप ज़्यादा एक्टिव रहोगे और जो नींद आने वाला चीज़ होता है वो भी कम हो जाएगा और आपका राइटिंग प्रैक्टिस भी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था पांच strategy तो आपको फॉलो करना है ओवर द नेक्स्ट फोर मंथ्स, और trust me four months adequate time period, अगर आपने ये सारी चीज़ें फॉलो कर ली तो आपको December 2024 में पास होने से कोई भी नहीं रोक सकता। आज का ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और thank you very much for watching.